Good morning students. Welcome to your social science class. We have been discussing about the French Revolution. ठीक है, नाउ अब हम बिल्कुल लास्ट पार्ट पर पहुँच चुके हैं French revolution के, जो रेन ऑफ टेरर हमने लास्ट क्लास में देखा था। उसके बाद एक तरह से ये लास्ट टॉपिक है जो डायरेक्टरी रूल्स ऑफ फ्रांस जो है, तो उसको भी हम देख लेते हैं। The fall of the Jacob-, Jacobin government allowed the we-, wealthier middle class to seize power. जो वेल्थियर मिडिल क्लास थी उनको पावर, ज-, जैसे ही जैकोबिन गवर्नमेंट का रेन ऑफ टेरर में जो रॉबेस्पियर थे उनका जो है डिक्लाइन हुआ, उससे क्या हुआ, वेल्थियर मिडिल क्लास जो थी वो पावर में आने लग गई। और जैसे जैसे वो पावर में आने लग गई उसने अपना एक नया कॉन्स्टिट्यूशन इंट्रोड्यूस कर दिया, जिसमें क्या था, जैसे रॉबेस्पियर ने तो सबको, अ, वोटिंग का राइट दिया था चाहे वो कोई भी हो, ठीक है, लेकिन इन्होंने वापस से क्या कर दिया, नॉन प्रॉपर्टी सेक्शन को वोटिंग राइट से डिनाई करवा दिया। मतलब इन्होंने वापस से जो पहले वाला था, जो एक्टिव पैसिव वाला हमने पढ़ा था, एक्टिव पैसिव सिटीजन्स वाला जो क्राइटेरिया था, वो वापस से इन्होंने ल-, अ, स्टार्ट कर दिया। और जिनके पास प्रॉपर्टी होती थी वही उनको ही राइट टू वोट मिलता था। इसके साथ साथ इन्होंने एक टू इलेक्टेड लेजिस्लेटिव काउंसिल भी बनाई, ठीक है, ठीक है, जिसमें उसके बाद उन्होंने एक डायरेक्टरी एग्जीक्यूटिव को बनाया जिसमें फाइव मेंबर्स थे। अब देखिए ये जो लेजिस्लेटिव है, लेजिस्लेटिव है और जो डायरेक्टरी है, ठीक है, ये पहले भी बनी थी, ठीक है, डायरेक्टरी मतलब जो एग्जीक्यूट करवाएगी इन सबको, जो लॉज वगैरह हैं इनको लेजिस्लेटिव तो बनवाएगी लॉ, और जो एग्जीक्यूट करवाएगी वो डायरेक्टरी करवाएगी, ठीक है। इस डायरेक्टरी में इन्होंने फाइव मेंबर्स रखे और पहले क्या था, ओनली वन मेंबर था रॉबेस्पियर, ठीक है। तो उससे क्या हुआ था, इन्होंने इस बार फाइव मेंबर्स क्यों रखे, बिकॉज इन्होंने they learn, uh, they the lesson learn one man executive from Jacobin clubs, ठीक है। इन्होंने लेसन लर्न कर लिया था कि अगर हम एक, अ, वन मैन रखेंगे एग्जीक्यूटिव में तो वो डिक्टेटर बन सकता है या फिर सारी पावर अपने हाथ में, सारी पावर जो है वन हैंड में कंसंट्रेशन हो सकती है, ठीक है। इसलिए इन्होंने इस बार डायरेक्टरी जो बनाई थी उसमें फाइव मेंबर्स को अपॉइंट किया। लेकिन ये जो डायरेक्टरी थी और जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थी इनकी, इसमें हमेशा, अ, मतलब क्लैशेस चलते रहते थे। The director, the directors often clashed with the legislative councils who then sought to dismiss them, और उनको डिसमिस कर दिया जाता था। इसका फ़ायदा नेपोलियन बोनापार्ट ने उठाया। The political instability of the Directory paved the way for the rise of military dictator Napoleon Bonaparte. ठीक है, तो इस ये जो इंस्टेबिलिटी थी इसको देखते हुए फिर नेपोलियन का राइज फ्रांस में हुआ था। ठीक है, जो नेपोलियन का राइज है ये हम आगे पढ़ेंगे। उसके बाद एक तरह से हमारा टॉपिक जो है French revolution का वो यहीं पर ख़त्म हो जाता है। ठीक है, इसके बाद छोटे-छोटे एक दो टॉपिक्स हैं, उनमें, अ, सिर्फ ये बताया है कि क्या इम्पैक्ट रहा। ठीक है, लाइक विमेंस पे क्या इम्पैक्ट था रेवोल्यूशन का, क्या विमेंस ने पार्टिसिपेट किया था, did women have a revolution, क्या उन्होंने रेवोल्यूशन किया था। ठीक है, इस तरीके के टॉपिक्स थे। तो अब इन टॉपिक्स को हम एक बार देख लेते हैं। देखिए, वुमेन्स हमेशा से, uh, women's were active participants in the event which brought about so many important changes. ठीक है, बट वो क्यों इन्वॉल्व रही हैं? Because they hope that their involvement would, uh, pressurize the revolutionary government to introduce measures to improve their lives. और जो ये वुमेन्स थी वो mostly women of the third state had to work for a living. They worked as a seamstresses, laundress, uh, sold flowers, fruits, vegetables, market, employed as a domestic, uh, servants, houses, prosperous people के, uh, घरों में वो एज अ सर्वेंट काम करती थी। जो उनको एडुकेशन की भी, uh, राइट नहीं थे, एक्सेस नहीं था उनका एडुकेशन का, जॉब ट्रेनिंग उनको अच्छे से प्रोवाइड नहीं होती थी। बहुत सारे जो नोबल्स और वेल्दी पीपल होते थे बस उन्हीं की जो डॉटर्स थी वो पढ़ती थी और उनकी भी एक लिमिट के बाद पढ़ने के बाद शादी कर दी जाती थी। तो एक तरह से ये बस ये था कि वुमेंस का इतना एक्टिव पार्टिसिपेशन उन्होंने शो नहीं किया था, हालाँकि वो चाहती थी ये सब चीज़ों से छुटकारा पाना। उनकी वेजेस, जो वेज वर्कर्स थी उनकी जो वेजेस थी विमेंस की वो भी काफ़ी मेन से काफ़ी कम थी। तो इस वजह से बहुत सारे जो वुमेंस हैं उन्होंने आवाज़ उठाई थी। Voice, uh, raise their voice and, uh, interest women started their own public clubs and newspapers. ठीक है, uh, about 60 women's clubs came in different French cities, 60 clubs. ठीक है, उनमें से 2 पॉपुलर थे, कौन-कौन से? The Society of Revolutionary and Republican Women was the most famous of them. उनकी डिमांड्स क्या थी?
One of their main demand was that women enjoy the same political right as man. ठीक है, वो चाहती थी सेम पॉलिटिकल राइट उनको मिलने चाहिए। Women were disappointed that the Constitution of 1791 reduced them to the passive citizen. देखा था हमने एक्टिव सिटीजन और पैसिव सिटीजन का क्राइटेरिया, तो वो इससे खुश नहीं थी। वो उन्होंने इक्वल राइट्स डिमांड करना चालू कर दिया था। Right to vote, to be elected to the assembly, to hold political office, ठीक है, वो ये सब चाहती थी। वो कहती थी कि हमें पॉलिटिकल, पॉलिटिकल में हमें पॉलिटिक्स में हमें इंटर, हमें रिप्रेजेंटेशन मिलेगा तभी हम हमारी इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट कर पाएँगे गवर्नमेंट में। Got it? जो रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट थी, जो स्टार्टिंग में रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट बनी थी, उन्होंने कुछ लॉज इंट्रोड्यूस किए थे विमेंस के लिए, ठीक है, जैसे कि स्टेट स्कूल, स्कूल्स कंपलसरी किए थे उन्होंने गर्ल्स के लिए। अब जो फादर थे वो सिर्फ गर्ल्स की मैरिजेस के बारे में नहीं सोचते थे, उनकी मर्ज़ी से उनकी शादी होती थी, ठीक है। और एक मैरिज को एक लीगली, लीगल रूप दे दिया गया था, मतलब रजिस्टर्ड मैरिजेस होती थी, मैरिजेस को रजिस्टर कर किया जाता था, डाइवोर्स को लीगल बना दिया गया था। और पहले ये होता था सिर्फ मेन जो है वो डाइवोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और अब मैन और वुमेन दोनों अप्लाई कर सकते थे। वुमेंस को जॉब के लिए ट्रेनिंग दी जाती थी, ठीक है। तो ये बहुत सारे चेंजेस आए थे, लेकिन अब ये चेंजेस तो आए थे, लेकिन वुमेंस के स्ट्रगल किसके लिए था मेन? वो क्या चाहते थे? इक्वल पॉलिटिकल राइट्स। इसलिए उन्होंने जो वुमेन्स स्ट्रगल है वो कंटिन्यू रखा, ठीक है। इसकी वजह से काफ़ी सा जो क्लब्स चलाए जाते थे वुमेंस के, उनकी वजह से उन क्लब्स को रोका भी गया, उनकी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ को भी बैन किया गया और काफ़ी सारे वुमेंस को अरेस्ट भी किया गया था, ठीक है। लेकिन ये जो वुमेन मूवमेंट्स हैं ये वोटिंग राइट्स और इक्वल वेजेस के लिए कंटिन्यू रहे next 200 years in many countries of the world, ठीक है। And finally it, uh, it was finally in 1946 the women in France won the right to vote, ठीक है। तो हमने देखा कि वुमेन्स ने भी इसमें कैसे पार्टिसिपेट किया है और कैसे उनको इतना स्ट्रगल के बाद फाइनली 1946 में उनको राइट टू वोट मिला था, ठीक है। Next is abolition of slavery, ठीक है।
जो स्लेवरी है वो कैसे अबॉलिश हुआ था फ्रेंच सोसाइटी में, ठीक है। तो जब आ, कुछ रिफॉर्म सोशल सोशल रिफॉर्म्स किए गए थे जैकोबिन टाइम पीरियड में, ठीक है। जब जैकोबिन रिजाइम था तब रेवोल्यूशनरी सोशल रिफॉर्म्स किए गए थे, ठीक है। उसमें जो स्लेवरी है उसको अबॉलिश्ड कर दिया गया था, ठीक है, फ्रेंच कॉलोनी से। लेकिन जैसे ही जैकोबिन क्लब हटा, जैकोबिन क्लब डिक्लाइन हुआ, उसके बाद स्लेवरी वापस से प्रैक्टिस में ले आए थे। सेवनटीन सेंचुरी से ही क्या होता था, स्लेव्स का ट्रेड होता था, ठीक है। जो स्लेव्स थे वो were slaves were brought from local chieftains and branded and slaked and were packed tightly into ships for the three months long voyages across the Atlantic to the Caribbean Sea. मतलब देखो यहाँ पर ना एक वो होता था, ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड होता था between Europe, Africa and Americas. तो वो क्या करते थे, जैसे अमेरिका में ज़रूरत है तो वो क्या करेंगे, अफ्रीका से ट्रेड करेंगे, अफ्रीका के मज़दूरों को हम लेकर के जाएँगे, स्लेव्स को यूरोप लेके जाएँगे और फिर यूरोप ले जाकर यूरोप के जो ट्रेडर्स होंगे वो उनको अमेरिकन कॉलोनीज़ में जो अमेरिका में स्टैब्लिश्ड है वहाँ पर उनको सेल करेगी, ठीक है। तो ये एक तरह से तीन कंट्रीज़ के बीच में एक ट्रेड होता था जिसे ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड कहते थे, ठीक है। और इनको अपने खेतों में काम करने के लिए सेल किया जाता था, ठीक है। और क्योंकि जहाँ पर भी शॉर्टेज ऑफ लेबर होती थी प्लांटेशन पर, वहाँ पर इनका यूज़ किया जाता था। सेवनटीन सेंचुरी से ये स्टार्टेड था, ठीक है। The exploitation of slave labour made it possible to meet the growing demand in European market for sugar, coffee and indigo. तो जो ये स्लेव ट्रेड होता था वही उसकी वजह से ही जो डिमांड थी कमोडिटीज़ की लाइक शुगर, कॉफ़ी, इंडिगो, वो फुलफिल होती थी। एक तरह से इससे इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी मिलती थी लोगों को, ठीक है, जो ये फर्स्ट एंड सेकंड स्टेट के लोग थे। लेकिन एटीन सेंचुरी में जो ये है इसको क्रिटिसाइज़ किया गया, ठीक है। नेशनल असेंबली में इसमें बहुत सारी जो नेशनल असेंबली बनी थी उसमें इसको लेकर के लॉन्ग डिबेट्स होती रही, लेकिन इन्होंने सिर्फ लॉन्ग डिबेट्स रखी, इन्होंने कुछ भी फाइनल डिसीजन नहीं लिया। फाइनल डिसीजन क्यों नहीं लिया? क्योंकि नेशनल असेंबली में कौन था जो मतलब जो बिजनेसमैन और ये सब थे, ठीक है। अब ये इसको हटाना नहीं चाहते थे, क्यों? क्योंकि अगर ये हटा देंगे तो फ़ायदा तो इनको भी हो रहा है ना, क्योंकि ये तो खुद उसमें इन्वॉल्व हैं ऐसी प्रैक्टिसेस में, जो मतलब ग्रोइंग है या फिर एग्रीकल्चर है या फिर इसमें, क्योंकि इनके पास बड़े-बड़े लैंड होते थे, इनको भी काम कराना होता था, तो ये तो खुद इस इन चीज़ों में इन्वॉल्व थे, तो अगर ये बंद कर देंगे नेशनल असेंबली के लोग तो इनको भी, इनको प्रॉफिट होना बंद हो जाएगा। तो इन्होंने दिखाने के लिए सिर्फ डिबेट्स रखी, इस इन्होंने स्लेव ट्रेड को अबॉलिश नहीं किया। लेकिन जैसे ही कन्वेंशन आए थे, मतलब जैकोबिन क्लब आए थे, ठीक है, 1794 फोर में इन्होंने फ्री जो स्लेव ट्रेड को था वो इन्होंने बंद कर दिया था, ठीक है। लेकिन ये एक शॉर्ट टर्म मेजर साबित हुआ था, बिकॉज आफ्टर दैट जब इन्होंने जैकोबिन क्लब डिक्लाइन हुआ तो नेपोलियन ने वापस से री इंट्रोड्यूस स्लेवरी कर दी थी, ठीक है। लेकिन उसके बाद भी कुछ मूवमेंट्स हुए, जब नेपोलियन का डिक्लाइन हुआ तब slavery was finally abolish in French colonies in 1848, ठीक है। तो स्लेवरी भी 1848 में फाइनली जो है वो अबॉलिश हो गई थी। Now next is French colonies. इसमें क्या है, French कॉलोनीज या फिर French revolution, मतलब एवरीडे लाइफ की लोगों की लाइफ पे इसका क्या असर हुआ, ठीक है। The year following 1789 in France saw many such changes in the lives of men and women and children. The revolutionary government took it upon themselves to pass laws that would translate the idea of liberty and equality. ठीक है, तो लिबर्टी और इक्वालिटी स्टैब्लिश हुई, ठीक है। और जैसे ही ब्रेस्टाइल जो था वो ख़त्म हुआ, सेंसरशिप अबॉलिश कर दी गई, न्यूज़पेपर, बुक्स ये सब अब पब्लिश हो सकते थे। मतलब सेंसरशिप आपको बताया था लास्ट क्लासेस में भी कि सेंसरशिप क्या होती है कि क्या छपना है, क्या प्रिंट होना है, क्या मीडिया में जाना है, वो जो मोनार्क है वो देखता था, ठीक है। और अगर उसके अगेंस्ट होती थी कोई भी बात तो वो प्रिंट नहीं होने देता था। तो अब ऐसा कुछ नहीं है, जो रियलिटी है वो प्रिंट होगी, न्यूज़पेपर भी बनेंगे, प्लेस भी होंगे, बुक्स भी लिखी जाएंगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अब बंद हो गई थी, ठीक है। सभी मैन और सिटीजन्स को फ्रीडम ऑफ स्पीच दे दिए गए थे और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन दे दिए गए थे, और ये कहा था कि ये उनके नेचुरल राइट्स हैं, ठीक है।
They all described and discussed the event and changes taking place in the France. Freedom of press also meant that op- uh, opposing views of events could be expressed. मतलब अब वो जो अगर किसी चीज़ को लेकर अपोजिंग व्यूज़ हैं तो वो भी एक्सप्रेस कर सकते थे। ठीक है? Each side sought to convince the other of its position through the medium of print. अब प्रिंटिंग होने लगी, आपने देखा है प्रिंटिंग कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। प्रिंट कल्चर भी है जो कि आप आगे बढ़ेंगे, आपके चैप्टर भी है। प्लेस के थ्रू बताने लगे, सॉन्ग्स, फेस्टिव, ये मतलब बहुत लार्ज नंबर ऑफ लोगों को अट्रैक्ट करती थी और सब मतलब जो भी फ्रांस में चेंजेस हो रहे थे वो इनके थ्रू, इनके मीडियम से लोगों तक जाने लगे और लोगों में काफ़ी चेंजेस आने लगा। This was one way they could grasp and identify with ideas such as liberty or justice that political philosopher wrote about at length in text which only a handful of educated people could read. ठीक है, इसीलिए प्लेज और सॉन्ग्स, फेस्टिवल पोजीशन का सहारा लिया जाता था ताकि ये जितनी भी लिबर्टी और लिबर्टी की जो और जस्टिस की बातें हैं वो इलिटरेट मासेस तक भी पहुँच सके। ठीक है, इसके बाद जैसे ही डिक्लाइन हुआ था जैकोबिन का, हमने देखा था कि नेपोलियन का राइज हो रहा है। तो एक नेपोलियन के बारे में आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देते हैं। 1804 नेपोलियन बोनापार्ट ने अपने आप को फ्रांस का एम्परर क्राउन करवा लिया था। उसने यूरोप की कंट्रीज़ जो थी, आसपास की जो डायनेस्टीज़, किंगडम्स थे, उनको टेक ओवर भी कर लिया था। वो यूरोप को मॉडर्नाइज करना चाहता था, इसलिए उन्होंने, उसने बहुत सारे रिफॉर्म्स भी या फिर आप कह सकते हो बहुत सारे लॉज उसने इंट्रोड्यूस किए थे, like protection of private property, uniform system of weight, measures provided by the decimal system. ठीक है, तो काफ़ी लोगों को अच्छा लग रहा था। इनिशियली जब नेपोलियन आए थे, नेपोलियन के जो लोग थे उनको मतलब फ्रीडम लोगों ने बहुत अच्छे से वेलकम किया था। ठीक है, कैसे कि मतलब वो ये सोचते थे कि ये बहुत मसीहा है हमारे लिए और हमारी हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करेंगे। लेकिन धीरे धीरे जब वो पावर उनके हाथ में आती गई और उन्होंने डिक्टेटर का रूप ले लिया, तब लोगों को असल पता चला और धीरे धीरे Napoleon Napoleonic armies came to be viewed everywhere as an invading force. ठीक है, but he was finally defeated at Waterloo in 1815। ठीक है, 1815 में वो हार गए थे वाटरलू की बैटल में, लेकिन उसके बाद भी जो उन्होंने कुछ चेंजेस किए थे जो लोगों के लिए अच्छे थे, idea of liberty, modern laws, ठीक है, वो अदर यूरोपियन पार्ट में फॉलो होते रहे थे। ठीक है, तो ये आपका French revolution चैप्टर फिनिश होता है। आई होप स्टूडेंट्स आप लोगों को समझ में आया होगा। कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.